करें मेरे चैनल को ताकि आगे आने वाला अपडेट आपसे मिस ना हो और प्लीज़ बेल आइकन को दबा दीजिए। फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में। पेश करने जा रहा हूँ sumocold tablet के बारे में दोस्तों। तो sumocold tablet नॉर्मली हम लोग कोल्ड जैसे सिम्टम में लेते हैं, जैसे कि अगर आपको सर्दी हो गया, जुकाम है, अगर आपको थ्रोट में इन्फेक्शन हो गया, गले में खराश जैसा हो रहा है, आपको खांसी हो रहा है, आपको बदन दर्द हो रहा है, आपको सिर दर्द हो रहा है, अगर आपको खांसी के साथ बुखार भी हो रहा है, तो उस कंडीशन में हम इस sumocold tablet का यूज़ करते हैं दोस्तों। अब ये दवा में क्या-क्या फार्मूला डाला है और ये कैसे एक गोली पूरे सब चीज़ों को ठीक करता है, जैसे मैंने बताया बुखार हो गया, सर्दी हो गया, कंजेशन हो गया, नाक में सांस लेने में दिक्कत हो रहा है, बोलते हैं ना सर्दी में आपका नाक जाम हो जाता है, तो उस कंडीशन में हम फिनाइल एफ्रिन लेते हैं। तो चलिए दोस्तों हम कॉम्पोजिशन बताते हैं इसका, ठीक है ना दोस्तों। तो मेनली इसमें चार इंग्रेडिएंट डाला है। इसमें पहला पैरासीटामोल डाला है, जो आप लोग को मालूम होगा पैरासीटामोल हम लोग बुखार और जब ये बॉडी में हल्का फुल्का पेन होता है तो उस कंडीशन में हम यूज़ करते हैं दोस्तों। तो ये था पैरासीटामोल। और एक प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेसिस इनहिबिटर है दोस्तों, ये ऐसे काम करता है, प्रोस्टाग्लैंडिन को नहीं बनने देता है। अब जब प्रोस्टाग्लैंडिन नहीं बनेगा तो हमारे बॉडी में बुखार, पेन और सूजन नहीं होएगा, क्योंकि प्रोस्टाग्लैंडिन एक बहुत बड़ा एक केमिकल है जिससे बुखार और आ, पेन और सूजन होता है हमारे बॉडी में। तो जब वो नहीं बनेगा तो ऑब्वियसली बुखार भी नहीं होएगा, पेन भी नहीं होएगा। दूसरे नंबर पे आते हैं, दूसरा हमारा फिनाइल एफ्रिन है दोस्तों। तो मैंने आपको बताया जब भी हम सर्दी होता है, बुखार होता है, तो हमारे नाक में एक कंजेशन हो जाता है, हम सांस लेने में थोड़ा दिक्कत हो जाता है, जिसको आपके भाषा में नाक बंद हो जाता है बोलते हैं ना। तो फिनाइल एफ्रिन हम लोग वही कंडीशन में यूज़ करते हैं ताकि आ, जो नाक बंद का जो प्रॉब्लम है वो जल्द से जल्द ठीक हो जाए। और ये एक अल्फा एड्रेनर्जिक, ये कैसे काम करता है, तो ये एक अल्फा एड्रेनर्जिक अगोनिस्ट है जो नेसल के कैपिलरी को कंस्ट्रिक्ट कर देता है। अब जब ये कंस्ट्रिक्ट हो जाता है हमारे नास, नस जो है हमारे नाक में, तो फिर अच्छा खासा जगह मिल जाता है हमारे नाक में। तो जगह मिलने की वजह से हम अच्छे से थोड़ा उसको सांस ले सकते हैं ना दोस्तों, क्योंकि ये जो कंजेशन होता है ये नाक में नस जो है फूलने की वजह से हो जाता है। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे और अच्छे से समझने का हमारे लुपीफिश सिरप के ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया, उसमें अच्छे से डिस्क्राइब किया है दोस्तों, तो वो आप एक बार प्लीज़ देख लीजिए। तीसरा इंग्रेडिएंट है इसमें डाइफेनहाइड्रामाइन दोस्तों। तो डाइफेनहाइड्रामाइन बताना चाहूँगा, ये एक एंटी हिस्टामाइन है, जो एक हिस्टामाइन नाम का एक केमिकल है हमारे बॉडी में, अगर जब वो बनता है, जब रिलीज़ होता है कभी भी, तो वो हमारे बॉडी में कफ करता है, मतलब खांसी ला सकता है, एलर्जिक रिएक्शन हो सकते हैं, ईचिंग हो सकता है हमारे ये रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के इधर। तो ये जो हिस्टामाइन है ये एक बहुत बड़ा गुनहगार है, मान गए। तो ये जो डाइफेनहाइड्रामाइन है ये हिस्टामाइन को बनने ही नहीं देता है। अब जब ये नहीं बनेगा तो फिर खांसी कैसे होएगा, नहीं हो सकता है। और जो डाइफेनहाइड्रामाइन है नॉर्मली हम लोग को कफ खांसी से जो रिलेटेड जो लक्षण है हमारे बॉडी में उसको ठीक करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं ना दोस्तों। तो डाइफेनहाइड्रामाइन बहुत ही कॉमन है। और चौथा, उसके पहले मैं बताऊंगा कि जब भी डाइफेनहाइड्रामाइन हम लेते हैं कफ के सिरप में या एक टैबलेट sumocold के बारे में बोलूँ तो थोड़ा नींद आता है आपको, थोड़ा लेजीनेस फील होता है, थोड़ा आपको सिर भारी भारी लगेगा, घबराइए मत। चौथा जो इंग्रेडिएंट आ रहा है आपको पूरा दूर कर देगा डर, कैफीन। कैफीन तो सुने ही होंगे, ये एक सी एन एस स्टिमुलेंट है। चाय पीते तो चाय पीने के बाद नींद आता है? नहीं आता होगा, अगर आता होगा तो कुछ अलग ही प्रॉब्लम है, है ना दोस्तों। तो तो जस्ट मजाक कर रहा हूँ। तो ये जो सी एन एस स्टिमुलेंट जो कैफीन हम लोग ने लिया है, ये जो डाइफेनहाइड्रामिन जो एक नींद आता है खाने के बाद, तो उसको बस रोकने के लिए एक सी एन एस स्टिमुलेंट का काम करता है, जिससे नींद नहीं आता है दोस्तों। तो ये साइड इफेक्ट को बस रोकने के लिए, बस उम्मीद करता हूँ कि ये आपको यूज़ और कॉम्पोजिशन समझ में आ गया होगा। अभी जो sumocold tablet है ये एक लुपिन कंपनी बनाती है, जो बहुत ही फेमस कंपनी है अपने इंडिया में दोस्तों। और बेसिकली इसका जो डोज होता है वो एडल्ट में जो बड़े लोग हैं उसमें एक एक गोली सुबह शाम लेते हैं और बच्चों में आधा आधा गोली सुबह शाम लेते हैं, है ना दोस्तों। और इसका साइड इफेक्ट दोस्तों बहुत ही कम देखने को मिलता है, लेकिन साइड इफेक्ट इसका चक्कर आ सकता है, आपको उल्टी हो सकता है, आपको पेट दर्द हो सकता है और आपको स्किन रैश हो सकता है, क्योंकि अगर पैरासीटामोल इसमें डाला, अगर ज़्यादा टॉक्सिसिटी ले ले तो मैं बताऊंगा क्यों ऐसा होता है। और बताना चाहूँगा कि किन कंडीशन में आपको यूज़ नहीं करना। जैसे आपको प्रेग्नेंट वुमन है, अगर गर्भवती महिला है तो उस कंडीशन में ये टैबलेट को ना ले, अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें, क्योंकि इसमें एक कैफीन है, तो कैफीन प्रेगनेंसी में यूज़फुल नहीं है, उसको हम लोग नहीं यूज़ करते हैं ना दोस्तों। तो ये था कॉन्ट्रा इंडिकेशन, किन कंडीशन में नहीं यूज़ करना है। अब नोट बताऊंगा, नोट दूंगा जाते जाते कि आपको इस दवा खाने के बाद कोई हेवी काम नहीं करना है, कुछ वजन उठाने वाला काम नहीं करना है, गाड़ी चलाना नहीं, क्योंकि इसमें डाइफेनहाइड्रामिन में जो बताया आपको लेने के बाद थोड़ा नींद आता है। भले हमने कैफीन डाला है, लेकिन अगर आप ये दवा कुछ लंबे टाइम तक लेते हैं तो हमारा बॉडी भी तो एक क्या बोलते हैं, एक यूज टू हो जाता है, उसका एक आदी हो जाता है, तो वो साइड इफेक्ट धीरे धीरे आने का थोड़ा चांस है दोस्तों। तो यही था इसका नोट। और दूसरा एक और नोट बताना चाहूँगा दोस्तों कि इसमें पैरासीटामोल है, आप भूल से भी आ, इसके अलावा कोई दूसरा पैरासीटामोल या पेन किलर ना खा लें, क्योंकि पैरासीटामोल का एक सीरियस टॉक्सिसिटी हो सकता है जो लीवर फेल भी कर सकता है, आपके बॉडी में एक सीरियस एलर्जिक रिएक्शन भी करा सकता है दोस्तों। तो कृपया करके पैरासीटामोल इसके अलावा और अलग से ना खरीदे और ना ले, है ना दोस्तों। तो ये था इसका पूरा रिव्यू। अगर आपको पसंद आया होगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, thank for being here.